हाय फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मेरा नाम है Manish और आज मैं आपको बताऊंगा ट्वेल्थ क्लास की English की syllabus के बारे में। अगर आप अच्छे अंक प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको syllabus जानना पड़ेगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, डजेंट मैटर, आपको अंग्रेज, आपको syllabus जानना ही पड़ेगा। अगर आप syllabus किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उस एग्ज़ाम से जो भी रिलेटेड syllabus है या उसकी जो भी रिक्वायरमेंट है जहाँ से वो क्वेश्चंस पूछते हैं, अगर आप उसको नहीं जानते हैं तो यू कैन नॉट क्रैक्ट और you can not gain more marks in the in that exam, right. तो सबसे पहले आपको syllabus जानना चाहिए, then you start your preparation. तो आइए जानते हैं कि ये 12th class syllabus जो है उसकी English की जो 12th क्लास की जो English है, Bihar Board के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, वहाँ पे किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आप 12th क्लास में हैं तो। तो आपको ये वीडियो देखनी चाहिए, है ना। आइए अब बात करते हैं हम अपने 12th क्लास की syllabus के बारे में, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से बताऊंगा। आप जैसे मैं आपको स्लाइड दिखा रहा हूं तो उस स्लाइड का आप जब हम 12th क्लास के syllabus के बारे में जहां पे चर्चा करेंगे, आप उनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा टे, टेलीग्राम चैनल का नाम है English with Manish, और वहां से आप उसको पढ़ सकते हैं और या फिर अपने दीवार पे भी चिपका सकते हैं नोट बना करके, ताकि वो हमेशा आपके दिमाग में रहे कि हमें ये चीज़ें पढ़नी है, आप भटक ना जाए रास्ते से, ठीक है। तो आइए <clears throat> जानते हैं। पहले हम मैं आपको एक उदाहरण से बताता हूं कि हमें ये पढ़ना क्यों चाहिए, है ना। तो स, स, सबसे पहले सपोज मान लीजिए कि कोई लड़का है, कोई भी है, है ना, कोई भी होगा, कोई भी हो सकता है जो 12th क्लास में हो। तो 12th क्लास में अगर आप हैं, है ना, अगर आप 12th क्लास में हैं तो ऐसा समझिए कि आपको अपनी मंजिल पता है कि मेरी मंजिल यहाँ पे है, बट होता क्या है कि you don't know the way to reach your goal. तो आपको पता नहीं है कि कौन से रास्ते से जाऊं मैं अपने मंजिल के पास। देन आप क्या करेंगे, कहीं ना कहीं भटकेंगे भटकेंगे, एक दिन तो आपका कहीं ना कभी ना कभी तो एग्जाम आना है और देना ही होगा आपको, है ना। तो हो सकता है कि आप रास्ते में बहुत चीज़ें छोड़ भी चुके होंगे, है ना, कि और अपने मंजिल के पास तो पहुंच गए, बट अगर आप देखा जाए तो अगर इतना फेर बदल करके अगर ना जाए, जिग जैग वाले रास्ते से भटक भटक कर ना जाए, यहाँ से आए, तो अगर डायरेक्टली आप यहाँ से जाते तो आपका समय, डिस्टेंस और एफर्ट भी कम लगता, है ना। तो ये इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर आप syllabus जानेंगे, syllabus जानेंगे तो आपका समय भी नहीं लगेगा और समय भी आपका नहीं लगेगा और आपको ज़्यादा एफर्ट लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और इस तरह से आप अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं अपने English में, है ना। तो डरने की English से कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बहुत ही बेस्ट तरीके से पढ़ाऊंगा जहां से आप बढ़िया से अंक प्राप्त कर सकते हैं, मार्क्स ला सकते हैं English में। सो फ्रेंड्स, बने रहिए वीडियो के अंत तक। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं कह रहा हूँ कि आप इस वीडियो को देख लीजिए, फिर उसके बाद आप कहीं भी पे कहीं पे भी पढ़ रहे हो उसकी तैयारी कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं, तो हम चलिए अब बात करते हैं syllabus के बारे में। जो तो syllabus के बारे में हम लोग बात करते हैं। जैसे जैसे हमारा जो English है वो हंड्रेड मार्क्स का है, आपको पता ही है। तो उसको हम दो पार्ट में बांटते हैं, एक डिस्क्रिप्टिव English है एंड एक ऑब्जेक्टिव English. अब इसमें भी सिक्सटी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बट आउट ऑफ सिक्सटी आपको इतना फिफ्टी का ही आंसर देना पड़ता है। एंड इसमें भी फिफ्टी मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं, है ना। ये एक नंबर के होंगे, इसमें तो मैं हम लोग फिर आगे बात करेंगे, पहले इसकी चर्चा करते हैं फिफ्टी मार्क्स ऑब्जेक्टिव की, ठीक है। तो ऐसा है कि हम जब तैयारी करते हैं तो हमें पता ही नहीं होता कि भैया हमें पढ़ना क्या है, है ना। अब पता ही नहीं है आपको पढ़ना क्या है, तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी, भैया पढ़ना ही क्या है, तो अब ये पता ही नहीं चल रहा कि तैयारी तो कर रहे हैं, मेहनत तो कर रहे हैं, खूब पढ़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा पढ़ रहे हैं, मन लगा के पढ़ रहे हैं, बट आपको क्या पढ़ना था और क्या पढ़ रहे हैं इसमें बहुत अंतर है। तो ऐसा है कि ये जो अगर हम ऑब्जेक्टिव English की बात करें तो यहाँ पे बीस ट्वेंटी बुक से आते हैं एंड ग्रामर से थर्टी आते हैं, यानी सिक्सटी क्वेश्चंस आते हैं जिसमें आपको पचास का आंसर देना पड़ता है। तो ज़्यादा वेटेज देखें तो ग्रामर का होता है, बट ये आप ये भी याद रखिए कि ट्वेंटी अगर इधर आ रहे हैं तो फोर्टी या थर्टी उधर भी आएंगे डिस्क्रिप्टिव English में, तो इसका भी वेटेज कम नहीं है, यानी आपको बुक भी पढ़ना पड़ेगा। और सपोज मान लीजिए कि किसी भी बुक से अगर ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहा है तो इसका मतलब है अगर सही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सही सिलेक्ट करना है तो आपको बुक पढ़ना पड़ेगा। Without reading book you can not answer your questions, right. तो ऐसा है, अब बुक में क्या पूछे जाते हैं, ग्रामर में क्या पूछे जाते हैं, हम इसकी चर्चा करते हैं। तो आइए जानते हैं कि बुक में और ग्रामर में क्या पूछे जाते हैं। तो अगर हम ग्रामर की बात करें, ग्रामर की, तो इसमें टेंस फाइव मार्क्स का पूछा जाता है, जो आपको बहुत बढ़िया से, यानी इसका वेटेज देखिए कितना बड़ा है। सिंटेक्स पूछा जाता है, मॉडल पूछा जाता है एंड अगेन वॉइस पूछे जाते हैं। तो अगर इन चारों का देखें हम तो इनका वेटेज सबसे ज़्यादा है। अब इसमें पूरी देखें तो इसमें पूरा देखें तो इनका वेटेज सबसे ज़्यादा है।
तो आपको करना क्या चाहिए कि इसको बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ना चाहिए, बहुत बढ़िया तरीके से कवर करना चाहिए। और जैसे आप टेंस ख़त्म करते हैं तो उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं आप उनको देखिए, या फिर प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस आए हैं उनको देखिए। इस तरह से आप उसको कवर कर सकते हैं बढ़िया से। फिर सेंट स्पेलिंग करेक्शन आता है, जैसे यहाँ पे ऑब्जेक्टिव लिखा हुआ है, ऑब्जेक्टिव यहाँ पे, तो ये जो जे है, जे कभी जी लिख देगा, कभी जे लिख दे, कभी जे लिख कर दिया होगा ऑप्शन में, एंड अगेन फिर जेड लिख कर दिया होगा। तो इसमें से आपको सही सिलेक्ट करना है, तो अब पता ही है कि आपको कौन सा सिलेक्ट करना है, यानी आपको जो भी वर्ड पढ़ रहे हैं उसको बहुत बढ़िया से पढ़िएगा ध्यान से। एंड डिग्री पूछ सकता है, एडजेक्टिव, एडवर्ब एक मार्क्स वन मार्क्स का पूछ सकता है। लेकिन अगर हम देखें डिजिट में, यानी क्वेश्चंस के क्वेश्चन में उतार चढ़ाव आ सकता है, इसके डिजिट में उतार चढ़ाव कभी डिग्री से एक या दो क्वेश्चन पूछ लें। जैसे मैं यहाँ पे टेंस की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे फाइव है, तो यहाँ पे फाइव की जगह क्या पूछ सकता है, फोर ही क्वेश्चन पूछ सकते हैं ना। तो ये घटता बढ़ता रहेगा, बट ज़्यादातर देखा गया है कि टेन से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। सो आपको इस इस मेजर एरिया को बहुत बढ़िया तरीके से कवर करना पड़ेगा। और अब देखिए, पढ़ना तो आपको सबको है, है ना, अदरवाइज आप क्या करेंगे कि डिस्क्रिप्टिव English में तो आपको लिखना पड़ेगा, तो आपको अच्छी ग्रामर आना चाहिए, तभी तो आप अच्छे से लिख सकते हैं, अच्छे वर्ड होना चाहिए। तो उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, ध्यान से ही पढ़िए। एंड अगेन देखिए कि कंबाइन सेंटेंस जो कनेक्ट करते हैं सेंटेंसों को, दो सेंटेंस को, प्रोनाउन, आर्टिकल एक या दो, अब एक या दो कहने का मतलब दो भी पूछ सकता है या एक भी पूछ सकता है, या एक से दो से तीन भी हो सकता है। Noun, phrasal verb, preposition, narration, number, gender, sentence. Sentence में अफर्मेटिव, निगेटिव एंड इंटेरोगेटिव जो सेंटेंस होते हैं, अफर्मेटिव लिख देगा एंड चेंज करने के लिए बोल देगा कि आप इसको निगेटिव में चेंज कीजिए, और ऑप्शन में दे देगा ए बी सी करके, तो वहां पे आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा सही है। तो इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। अगर हम बुक की बात करें तो बुक अगर ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस पूछता है तो उसमें प्रोज भी है एंड पोट्री भी है, तो इन दोनों को मिलाकर पूछेगा। तो जैसे प्रोज को किसने लिखा, पोएम को किसने लिखा, किसने कंपोज किया ना, राइटर का जन्म कब हुआ, जगह का नाम, poet born date, place and कौन कौन से अवार्ड उनको मिला है ना, या फिर award related to the story, जो भी जैसे आप कहानी से कोई भी वर्ड या सेंटेंस उठाकर पूछ सकते हैं। तो इस तरह से आपको बुक पढ़ना पढ़ना पड़ेगा, otherwise you can not answer. फिर अगर हम बात करें कि अब राइटर या जो पोर्ट होते हैं किसी ना किसी चीज़ पे विशेष फोकस करते हैं, ज़्यादातर क्या करते हैं वो बात करते हैं उसी चीज़ के बारे में, किसी विशेष चीज़ के बारे में, तो वो चीज़ स्टोरी में वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब ये पता क्यों कैसे होगा, जब आप बुक पढ़ेंगे तब।
तो ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि अगर मैं क्वेश्चंस का आंसर याद कर लूँगा तो मैं हो गया मेरा काम, कहानी ख़त्म। बट ऐसे नहीं होगा, इसलिए मैंने एक सेपरेट वीडियो में बताया था कि why should we read the book. आप जाके देखिए उस वीडियो को। एंड फिर पूछेगा कि कोई भी पोर्ट जो है वो कौन से सेंचुरी से बिलोंग करते हैं, है ना, या राइटर। और कभी-कभी ऐसा होता है कि वो राइटर और पोर्ट का नाम आपके टेक्स्ट बुक से अलग से भी पूछ लेता है, तो ये सभी बातें भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा और थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। अब आगे हम आते हैं डिस्क्रिप्टिव English के बारे में जानते हैं। यहाँ पे मैंने बता दिया कि आपको ऑब्जेक्टिव English में क्या-क्या पूछते हैं। अब हम बात करेंगे डिस्क्रिप्टिव English के बारे में, जो, जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ए से, ये एट मार्क्स का है। अब इसमें क्या क्या पूछ सकते हैं, हॉबीज पूछ सकते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट पूछ सकते हैं, पॉल्यूशन पूछ सकते हैं। इससे रिलेटेड आपको ऐसे लिखने के लिए यानी निबंध या लेख लिखने के लिए आएगा जो 150 या 200 वर्ड्स के होंगे, तब तो आपको एट मार्क्स मिलेंगे। अब ऐसे लिखने के लिए आपको अच्छे ग्रामर आना चाहिए, है ना, फिर अच्छे वर्ड होना चाहिए, और इन सभी के बाद, इतना होने के बाद भी आप जिस चीज़ के बारे में लिख रहे हैं उसके बारे में आपके पास नॉलेज होना चाहिए, तभी तो आप उस चीज़ को बढ़िया से लिख पाएंगे। अगर ऐसे थोड़ा ना लिख पाएंगे, आपके पास सब कुछ पता है बट आपको जो चीज़, जो टॉपिक लिखना है वही टॉपिक पता नहीं है, इसलिए आप पढ़ते रहिए। फिर आगे देखिए प्रोज में क्या हुआ कि कुछ लाइंस दे देंगे, है ना, कुछ लाइन दे देंगे और कहेगा कि आप इसको एक्सप्लेन कीजिए। अब आप ही बताइए कि आपने कभी <clears throat> बुक पढ़ा ही नहीं और आप सोच रहे हैं कि मैं क्वेश्चन आंसर रट करके एग्जाम दे दूंगा, एग्जाम में बैठ जाऊंगा, अच्छे मार्क्स प्राप्त कर लूंगा, तो ये आपके लिए ही होगा। मुझे, आ, मुझे कहने में बहुत ही असंभव लग रहा है कि पता नहीं कैसे क्वेश्चन आंसर केवल रट के कर, कर लेंगे। मुझे लगता है कि सबसे बेस्ट तरीका है कि आपको बुक पढ़ना चाहिए। बुक पढ़ेंगे तभी आप अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। सो मैं यही कहूँगा कि आप बुक को पढ़िए बहुत बढ़िया तरीके से। मैं यूट्यूब पे पढ़ाता हूँ, बुक पढ़ाऊँगा, आप वहाँ से देख सकते हैं ईजिली एक एक वर्ड को डिस्क्राइब किया जाएगा, वहाँ पे एक्सप्लेन किया जाएगा। तो ये हमारा फोर मार्क्स का होगा। अब इसी तरह का पोएम में भी स्टेंजा दे देगा, है ना, पोएम में भी स्टेंजा दे देगा और आपको उसको एक्सप्लेन करना है। तो ये दोनों मिलाकर एट मार्क्स के हो गए, है ना, तो आपको पढ़ना पड़ेगा। एंड लेटर, लेटर या एप्लीकेशन हम फॉर्मल और इनफॉर्मल लेटर के बारे में पढ़ेंगे, जो फाइव मार्क्स का आता है। बहुत बड़ी, बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा मैं आपको लेटर लिखना। आप किसी भी प्रकार के लेटर लिख सकते हैं।
आगे क्वेश्चंस, आगे देखते हैं कि जो क्वेश्चंस होंगे टेन क्वेश्चंस हमसे पूछे जाएंगे, जिसमें हमें पांच का आंसर देना है, जो प्रत्येक क्वेश्चन टू मार्क्स का होगा, यानी और ये फोर्टी या फिफ्टी वर्ड्स में लिखने होंगे। समरी लिखना पड़ता है प्रोज का या पोएम का। अब समरी में क्या होगा कि पांच प्रोज दे दिया जाएगा कि आप उनमें से किसी एक का लिख दीजिए, फिर पोएम में पांच पोएम दे दिया जाएगा, उसमें से किसी एक का पोएम। ये सभी मिलाकर आपसे फाइव मार्क्स का पूछा जाता है कि या तो पोएम का लिख लीजिए या प्रोज का लिख लीजिए। कभी-कभी ये भी हो सकता है कि पोएम का भी आ जाए और प्रोज का भी आ जाए, अलग-अलग करके, ठीक है। फिर आता है match the flowing, match the poets writer to their works. अब इन्होंने कौन-कौन सी बुक लिखी हैं, कौन-कौन सी कहानी लिखी है, कौन से पोएम लिखे हैं, तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा। अब ये जो देखिए, अगर मैं ओवरऑल इसकी बात करूं कि अगर राइटर और पोएट के नेम से बात करूं तो ट्वेंटी क्वेश्चन तो आपको इसी से कवर हो जाएंगे, फाइव इधर और उधर भी यही सब पूछे जाते हैं, दूसरा कुछ पूछा नहीं जाता है। यानी आपको प्रोज और राइटर का नाम बढ़िया से याद करना पड़ेगा। ये मैंने एक सेपरेट वीडियो में बताया, आप जाके देखिए। फिर आपको ट्रांसलेशन पूछे जाते हैं फाइव मार्क्स के। अब ट्रांसलेशन ग्रामर आप पढ़ेंगे, मैं क्या करता हूँ कि मैं ग्रामर पढ़ाता हूँ, उससे रिलेटेड जितने भी प्रकार के सेंटेंस आप हिंदी में क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं, मैं वो दे देता हूँ और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करवाता हूँ, जिससे आप आसानी से अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ट्रांसलेशन बना सकते हैं और अपने बातों को एक्सप्रेस भी कर सकते हैं। अगेन आपसे पूछा जाएगा पैसेज या प्रेसिज, दोनों में से किसी एक का आंसर देना है जो फोर मार्क्स का होगा। इस तरह से आप देखेंगे तो अगर हम बुक की बात करें तो ट्वेंटी उधर था और ट्वेंटी फोर इधर मान लीजिए या ट्वेंटी एट मान लीजिए, तो फोर्टी एट लगभग फिफ्टी क्वेश्चन तो आपको बुक से ही आ रहे हैं, यानी आपको बुक पढ़ना ही पड़ेगा, है ना। और ये लिमिटेड है भाई, बुक पढ़ना है, बुक में जितनी भी चीज़ें हम उनको पढ़ लेंगे तो हमारा काम बन जाएगा, लेकिन ग्रामर लिमिटेड थोड़ा ना है, आपको बहुत बढ़िया एक बड़े लार्ज तरीके से पढ़ना पड़ेगा, है ना। अब ये थी कहानी आपकी सिलेबस की। आपको सिलेबस बहुत बढ़िया तरीके से आप इनको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और अपने दीवार के सामने चिपका लीजिए, जिससे जिससे आपके दिमाग में हमेशा ये चिपका रहे कि हमें पढ़ना क्या है। तो ये थी इस वीडियो का अंत। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, have a good day.